इसमें प्रोडक्शन में। इसको टोटल कॉस्टिंग भी कहते हैं, इसको फुल कॉस्टिंग भी कहते हैं। मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा इसके ऊपर, आपको छोटी सी एग्जांपल्स देकर आगे चले जाऊँगा। मिसाल के तौर पे मेरी फैक्ट्री है और मेरी फैक्ट्री में तीन डिपार्टमेंट्स हैं, कटिंग, असेंबली और फिनिशिंग। अब जो मैं उस कटिंग, असेंबली और फिनिशिंग में मैं फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ और शोकेस वगैरह बनाता हूँ। अब जो एक शोकेस पे जो मटेरियल का खर्चा मेरे, मेरा आ रहा है, जितना मटेरियल कॉस्ट लगती है, जितनी लकड़ी लगती है, ठीक है, वो उसकी डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट कहलाती है, यानी उस कॉस्ट को हम कहते हैं डायरेक्ट मटेरियल। किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ को बनाने के लिए, किसी भी चीज़ को मैन्युफैक्चर करने के लिए तीन किस्म की कॉस्ट लाजमी लगती है, उसे हम कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट। किसी भी चीज़ को मैन्युफैक्चर करने के लिए तीन किस्म की कॉस्ट लाजमी इनकर होती हैं और उसे हम क्या कहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कहते हैं उसको हम। ये कौन है? सोबत साहब तो आ गए। ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ लेकिन दोबारा डिस्कस कर रहा हूँ। तो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में सबसे पहले हमारी जो कॉस्ट होती है वो कौन सी होती है, डायरेक्ट मटेरियल। दूसरी कॉस्ट जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट में लगती है वो है डायरेक्ट लेबर। और तीसरी कॉस्ट जो होती है वो होती कहलाती है फैक्ट्री ओवरहेड्स। तो किसी भी चीज़ को बनाने के लिए तीन किस्म की कॉस्ट लगती है, direct material, direct labour and factory overheads. इसको एलिमेंट्स ऑफ कॉस्ट भी कहते हैं। अब इसमें जो डायरेक्ट और डायरेक्ट मटेरियल और डायरेक्ट लेबर है ना, ये कहलाती है आपकी डायरेक्ट कॉस्ट, और जो फैक्ट्री ओवरहेड है ना, ये आपकी कहलाती है इनडायरेक्ट कॉस्ट।
लगा मैं तो।
ठीक है जी, इसको दोबारा लिख दूं अगर आपको पढ़ा नहीं जा रहा तो।
सर पढ़ा जा रहा है।
इनडायरेक्ट कॉस्ट कहते हैं इसको। अच्छा, डायरेक्ट कॉस्ट क्या होती है? Direct cost Farhan, direct cost is a cost which becomes the integral part of the product. किसी भी चीज को मैन्युफैक्चर करने के लिए तीन किस्म की कॉस्ट लगती है, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर और फैक्ट्री ओवरहेड्स। डायरेक्ट कॉस्ट ऐसी कॉस्ट होती है जो प्रोडक्ट का हिस्सा बन जाती है, जो प्रोडक्ट के अंदर लगी होती है, जो प्रोडक्ट से ट्रेसेबल भी हो सकती है। मिसाल के तौर पे मैं चेयर मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ तो मुझे पता है कि मेरी कुर्सी, एक कुर्सी के ऊपर कितनी लकड़ी लग रही है, वो डायरेक्ट मटेरियल है। एक कुर्सी पे कितनी रॉ मटेरियल लकड़ी लग रही है, वो डायरेक्ट मटेरियल है।
जो बंदा उस कुर्सी, उस लकड़ी को कुर्सी की शक्ल दे रहा है, यानी जिसको मैंने वेजेस पे करनी है, उसको डायरेक्ट वेजेस भी कहते हैं, उसको प्रोडक्शन वेजेस भी कहते हैं, उसको फैक्ट्री वेजेस भी कहते हैं, उसको मैन्युफैक्चरिंग वेजेस भी कहते हैं। यानी जो बंदा उसे कुर्सी की शक्ल दे रहा है या कुर्सी बना रहा है, उसको जो मैं पैसे देता हूँ उसे कहते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। तो कोई भी चीज़ डायरेक्ट मटेरियल और डायरेक्ट लेबर के बगैर वजूद में आ ही नहीं सकती, और ये कॉस्ट जो है वो डायरेक्ट कॉस्ट कहलाती है, which becomes the integral part of the product और which can be traceable from the product. इसके अलावा जितने भी खर्चे फैक्ट्री के होते हैं वो सारे कहलाते हैं फैक्ट्री ओवरहेड्स। फॉर एग्जाम्पल, जो मैं चेयर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ जिस फैक्ट्री की बिल्डिंग के अंदर, उस फैक्ट्री में जो लकड़ी है जिससे चेयर बनती है वो तो डायरेक्ट मटेरियल है, जो बंदा उस चेयर को बनाता है वो डायरेक्ट लेबर है। लेकिन उसके अलावा क्रेन ड्राइवर की सैलरी है, चौकीदार की सैलरी है, सुपरविजन, सुपरवाइजर कौन है? एक बंदा जो सिर्फ ऊपर देख रहा है कि कुर्सी ऐसे बनाओ ऐसे बनाओ, उस, वो खुद उसकी मेहनत कॉस्ट कुर्सी में नहीं लग रही है। He is not basically manufacturing the chairs by himself, लेकिन वो सिर्फ सुपरवाइज कर रहा है। फोरमैन सैलरी है, अच्छा डेप्रिसिएशन ऑफ फैक्ट्री बिल्डिंग है, फैक्ट्री के टैक्सेस है, हीट लाइट एंड पावर है, ठीक है जी, रिपेयर एंड मेंटेनेंस है, कैंटीन है फैक्ट्री के अंदर एक, भाई वो कैंटीन का खर्चा जो है वो भी फैक्ट्री का खर्चा ही है ना, लेकिन क्या कुर्सी के अंदर वो लग रही है कॉस्ट कैंटीन की? कुर्सी की, कुर्सी बनाने की कॉस्ट में उसे शामिल करना चाहिए, लेकिन वो कुर्सी के अंदर उसकी कॉस्ट शामिल नहीं है। It is not directly related attributable to the product, it is not directly traceable from the product, right? It is, it does not become the integral part of the product. तो ये सब कॉस्ट, ऑल इनडायरेक्ट कॉस्ट जो होती है, जिसमें इनडायरेक्ट मटेरियल भी होता है, जैसे ग्रीस है, ऑयलिंग है, ठीक है जी, जो मशीनों को रमा रखने के लिए हमने चीजें रखी हुई है, टूल्स वगैरह, वो सब वो इनडायरेक्ट मटेरियल है। Heat, light and power indirect material है। जिस कमरे में काम हो रहा है उसमें लाइट लगी हुई है, वो इनडायरेक्ट मटेरियल है। Supervision, foreman salary, crane driver की सैलरी, चौकीदार की सैलरी, फैक्ट्री मैनेजर की सैलरी, ये इनडायरेक्ट लेबर है, क्योंकि फैक्ट्री मैनेजर डायरेक्टली प्रोडक्शन बनाने, कुर्सियाँ बनाने में शामिल, उसकी उसकी मेहनत कुर्सियाँ बनाने में डायरेक्टली शामिल नहीं है, इनडायरेक्टली। तो जितने भी इनडायरेक्ट कॉस्ट होती है ना, वो सब आती है फैक्ट्री ओवरहेड्स में, और फैक्ट्री ओवर का मतलब होता है फैक्ट्री के ऊपर के खर्चे, ठीक है जी। तो अब इनडायरेक्ट कॉस्ट को हम प्रोडक्शन में कैसे चार्ज करते हैं, या how indirect, indirect cost is charged, is allocated to production, इस पढ़ने के, इसको पढ़ने को हम कहते हैं एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग, यानी how to absorb indirect overhead cost into production is called absorption costing या टोटल कॉस्टिंग या फुल कॉस्टिंग। टोटल और फुल कॉस्टिंग इसलिए कहते हैं इसको कि हम कहते हैं कि फैक्ट्री के सारा खर्चा जितना भी कुर्सियाँ बनाने पर हुआ है वो सब टोटल कॉस्ट में शामिल होना चाहिए, चाहे वो फैक्ट्री का रेंट है। अब देखिए, मुझे बताओ, कि अगर आप सौ कुर्सियाँ बनाते हो तो फैक्ट्री का रेंट एक कुर्सी में कितना लग रहा है? क्या वो कुर्सियाँ के साथ रिलेट करता है? नहीं करता। अगर आप कुर्सियाँ बनाते ही नहीं हो तो रेंट आप फैक्ट्री का तब भी दे रहे हो। उस बिल्डिंग का रेंट आप तब भी दे रहे हो। आप दस कुर्सियाँ बनाओ तब भी आप रेंट दोगे। आप दस हज़ार बनाओ तब भी आप रेंट उतना ही पे करोगे। और आप ना बनाओ तब भी आपको रेंट पे करना पड़ेगा। तो इनडायरेक्ट कॉस्ट को आप कैसे प्रोडक्शन में चार्ज करते हैं, इस पढ़ने को हम कहते हैं Absorption Costing और वो प्रोडक्शन में चार्ज करने की सर्टन बेसिस होती हैं, यानी कि सर्टन एस्टिमेटेड बेसिस होती हैं, यानी कि सर्टन एज्यूम्ड बेसिस होती हैं। हम अंदाज़ा लगाते हैं कि ये खर्चा कैसे डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को चार्ज किया जाएगा, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को एलोकेट किया जाएगा। तो हम चलते हैं। तो Absorption Costing में देखें डायरेक्ट प्रोडक्शन कॉस्ट में डायरेक्ट मटेरियल है, डायरेक्ट लेबर है, डायरेक्ट एक्सपेंसेस आते हैं और इनडायरेक्ट प्रोडक्शन ओवरहेड कॉस्ट जिसकी बात मैं कर रहा हूँ आपसे, उसमें इनडायरेक्ट मटेरियल भी है, इनडायरेक्ट लेबर भी है, फैक्ट्री का रेंट है, डेप्रिसिएशन ऑफ प्लांट है, फैक्ट्री क्लीनिंग है, ठीक है जी, फैक्ट्री सुपरवाइजर की सैलरी है, there can be many other things which can come. तो इस कॉस्ट को कैसे एलोकेट करते हैं, उसके लिए हमारे लिए अलॉटमेंट ऑफ ओवरहेड्स सबसे पहले हम पहले जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था उसमें अपोर्शनमेंट ऑफ ओवरहेड्स के बारे में हम पढ़ेंगे। Apportionment of overhead means that how overheads are divided among different departments according to some justifiable basis. आप कैसे ओवरहेड्स को डिपार्टमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? जैसे रेंट है बिल्डिंग का, अब बिल्डिंग का जो रेंट है उसको आप फ्लोर एरिया के हिसाब से डिपार्टमेंट्स में एलोकेट कर देंगे, क्योंकि और कोई जस्टिफाइबल बेसिस है ही नहीं। यानी जितना एरिया ऑक्यूपाई करेगा हर डिपार्टमेंट, बिल्डिंग का रेंट उस एरिया के हिसाब से एलोकेट कर दिया जाएगा। क्योंकि जब आपने फैक्ट्री के रेंट को पूरी फैक्ट्री के डिपार्टमेंट्स पर, सारी बात है फैक्ट्री के रेंट तो पूरी फैक्ट्री का किराया है ना, तो वो तो हर डिपार्टमेंट को चार्ज करना चाहिए। तो वो कैसे चार्ज होगा? तो floor space is normally used for rent and rates, heating and insurance and depreciation. This is because the floor area is occupied by various cost centers. जो एरिया जितना, जो कॉस्ट सेंटर जितना एरिया ऑक्यूपाई करेगा उसके हिसाब से हम उसको कॉस्ट एलोकेट कर देंगे। Apportionment is the division of cost among two or more cost centers in proportion to the estimated benefit received, जो कि स्क्वायर फीट हो सकते हैं, जो भी आप अ, अंदाजा लगाते हैं किस हिसाब से अलग।
सर कॉस्ट सेंटर क्या होते हैं?
कॉस्ट सेंटर क्या होते हैं? Cost center is a department, is a specific department where cost has been charged. जैसे असेंबली डिपार्टमेंट है, कटिंग डिपार्टमेंट है, फिनिशिंग डिपार्टमेंट है, कटिंग डिपार्टमेंट है, फिनिशिंग डिपार्टमेंट है, असेंबली डिपार्टमेंट है, ये सब कॉस्ट सेंटर्स कहलाते हैं और ये सब कॉस्ट सेंटर्स में आते हैं। जी सर,
अच्छा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल आ रहा है। नहीं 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 नहीं, तो उसको बता दें आप।
जी जी है है बिल्कुल है। जी जी है। जी ओके ओके ओके। जैनब क्या कह रही है? सर मैं स्कूल का सेशन हो रहा है कमिंग। अच्छा ठीक है।
सर सर ये आपने कहा कि ये जो है अपोर्शनमेंट जो है उसको हम अपोर्शन कर देते हैं रेंट को उसके हिसाब से जो अ, जो एरिया उसको ऑक्यूपाई कर रहे हैं।
हाँ जी।
तो अगर सर वो फ्लोर के हिसाब से हो तो उसको फ्लोर के हिसाब से कर देंगे।
नहीं हम खुद अंदाज़ा लगाते हैं। जैसे अब रेंट है तो रेंट आप मुझे बताओ कि आप पाँच मरले घर का रेंट पे करोगे वही या जो दस मरले घर का रेंट होगा कि कम पे करोगे?
सर कम पे करूँगा।
इसका मतलब है कि हमने फ्लोर एरिया या एरिया ऑक्यूपाइड इसलिए लिया है कि रेंट जो है वो एरिया के हिसाब से डिपार्टमेंट्स को चार्ज किया जाना चाहिए। जो डिपार्टमेंट
सर कंस्ट्रक्शन के हिसाब से।
जो डिपार्टमेंट जितना एरिया कवर कर रहा है उसके हिसाब से हम उसको रेंट चार्ज करेंगे। तो सबसे पहले ये आपके
अब सर जो, जो सर जो ट्रिपल स्टोरी बिल्डिंग है अब वो दस मरले पे तो सिर्फ बेस से बना हुआ है लेकिन ट्रिपल स्टोरी में तो तीन अ, क्या कहते हैं उसमें फ्लोर्स हैं।
नहीं नहीं हम तो फैक्ट्री के बारे से बात कर रहे हैं ना फैक्ट्री के फ्लोर्स तो नहीं ना होंगे ना। उसका भी जो फ्लोर है वो भी स्क्वायर फीट के हिसाब से एरिया ऑक्यूपाई करेगा ना। क्या हो गया आपको?
जी जी।
अगर आप जितने मर्जी फ्लोर बना लें ऊपर एरिया तो स्क्वायर फीट के हिसाब से ही अप्लाई करना है राइट?
ठीक हो गया।
अच्छा ये सामने हमने कल क्वेश्चन सॉल्व किया था क्वेश्चन ये आपके सामने इसको देखता देखते हैं हम।
जी सर।
आ, मैं एक बच्चे को देखना चाह रहा हूँ एक सेकेंड।
बच्चे को देख लें सर।
फरजान जी ठीक है। फरजान आपका दोस्त तो क्लास में नहीं आया। आ, आपको मेरी आवाज़ सही आ रही है साफ आ रही है? फरजान आपको मेरी आवाज़ साफ आ रही है?
सर आ रही है।
मैं फरजान की बात कर रहा हूँ यार।
सर मुझे आ रही है तो उसको भी आ रही होगी।
मेरे ख्याल उसका माइक नहीं चलता नहीं चल रहा इसलिए वो आ, मेरे ख्याल
सर वो गेमर का भी नहीं चलता।
वो गेमर तो बहुत बड़ा गेमर है ना उसको छोड़ो। ओके ओके अच्छा देखें सामने क्वेश्चन है आपके। There are to
yes.
Sir आपकी बात सही आ रही है बस माइक थोड़ी प्रॉब्लम कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है। सामने देखें जी there are two production departments baking and decoration and there are two service departments store and maintenance. Some overheads have already been allocated. The following forecast information is available for the year ended 31st December 2020.
पहले सवाल ये उठता है कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स कौन से होते हैं? देखिए बेटा production departments are those departments where basically production has been taking place जहाँ पे आप जो कारोबार कर रहे हैं, उस कारोबार में जो चीज़ें आप बना रहे हैं, जहाँ पे कॉस्ट लग रही है, वो कहलाते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स सर्विस डिपार्टमेंट्स कौन से होते हैं? सर्विस डिपार्टमेंट्स वो होते हैं they just provide services to the producing departments उनका अपना कॉस्ट उनकी अपनी कोई कॉस्ट नहीं होती। जैसे रिपेयर एंड मेंटेनेंस है, जैसे कैंटीन है, वो दूसरे डिपार्टमेंट्स को सर्विसेज़ प्रोवाइड करने के लिए काम करते हैं। They are called services departments service departments की अपनी कॉस्ट कोई नहीं होती they just provide services to the producing departments for example मेरे, मैं, मेरा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट था, उसकी दीवार गिर गई, मैंने रिपेयर एंड मेंटेनेंस को कॉल की, वो आए, उन्होंने दीवार पे खर्चा किया, हम अपना काम करते रहे। खर्चा किया, दीवार खड़ी की, वापस चलेगी बाद में वो कॉस्ट हमें ट्रांसफ़र कर देंगे क्योंकि उन्होंने हमारे लिए काम किया है। एग्ज़ाम्पल एक और लेते हैं। आपने क्या किया कि आपकी मशीन खराब हो गई। आपने रिपेयर एंड मेंटेनेंस डिपार्टमेंट को कॉस्ट की, रिपेयर मेंटेनेंस डिपार्टमेंट के बंदे आए, उन्होंने मशीन को रिपेयर किया, दूसरी मशीनें चलती रहीं, काम हमारा होता रहा। जो खर्चा किया उस मशीन के ऊपर वापस चले गए। बाद में वो खर्चा जो उन्होंने किया, वो वो हमें हमारे डिपार्टमेंट को ट्रांसफ़र कर देंगे। इसका मतलब है सर्विस डिपार्टमेंट्स की अपनी कोई कॉस्ट नहीं होती, बल्कि वो दूसरे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स के लिए काम करते हैं और अपनी कॉस्ट को वो ट्रांसफ़र कर देते हैं किसमें? प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स को। वो ट्रांसफ़र कर दी जाती है। सबसे पहले हम देखते हैं कि सम ओवरहेड
सर जरा दोबारा बताइएगा।
मैंने बताया ये है जो बॉटम लाइन कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स वो होते हैं जहाँ पे प्रोडक्शन हो रही है, जैसे बेकिंग डिपार्टमेंट है, डेकोरेशन डिपार्टमेंट आपके सामने है, ठीक है। लेकिन स्टोर रिपेयर, जो स्टोर का डिपार्टमेंट है और मेंटेनेंस डिपार्टमेंट है, इनका काम प्रोडक्शन प्रोडक्शन करना नहीं है।
जी।
जैसे कि ऊपर देखो, G limited manufactures cakes for celebrations, हम बेसिकली बनाते हैं, तो केक्स के लिए हमारे जो दो डिपार्टमेंट्स काम कर रहे हैं, वो एक तो बेकिंग डिपार्टमेंट है जो केक बनाएगा और एक डेकोरेशन जो केक को डेकोरेट करेगा।
जी।
स्टोर जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड करता है, मेंटेनेंस भी सर्विसेज प्रोवाइड करता है हमारे एरिया के हिसाब से, जो भी हमें काम पड़ता है। तो सर्विस डिपार्टमेंट्स की अपनी कॉस्ट कोई नहीं होती, बल्कि वो असल में अपनी कॉस्ट को ट्रांसफ़र कर देते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में। हमारे पास तीन किस्म के ओवरहेड नजर आ रहे हैं फरजान, इसमें मशीन की डेप्रिसिएशन है 33,600 की, पावर है 45,400 का, 500 का, और लाइटिंग एंड हीटिंग है 18,000 की। ये तीनों कॉस्ट जो है इनको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे चारों डिपार्टमेंट्स के अंदर। और डिप्यूट डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। मशीन डेप्रिसिएशन के लिए आप मशीनरी की नेटबुक वैल्यू को इस्तेमाल करेंगे।
जो मशीनरी की नेट बुक वैल्यू ये दी हुई है, इसको आप यूज करेंगे मशीन डेप्रिसिएशन के लिए। इसी तरह पावर के लिए आप किलोवाट आवर्स जो दिए हुए आपको, इस, इस बेसिस को इस्तेमाल करेंगे। इस बेसिस के हिसाब से आप कॉस्ट को, पावर की कॉस्ट को एलोकेट कर देंगे, अपोर्शन कर देंगे चारों डिपार्टमेंट्स के अंदर। लाइटिंग एंड हीटिंग जैसे दिया हुआ आपको 18,000 का, इसको आप फ्लोर स्पेस के हिसाब से एलोकेट कर देंगे बाकी डिपार्टमेंट्स में। मैं एक का आपको करके दिखा रहा हूँ, बाकी आप खुद कर लेंगे। नीचे देखें क्वेश्चन के ऊपर, देखें नीचे आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है budgeted overhead cost, question solve करके ऑलरेडी दिया हुआ है आपको। आपको प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स दिए हुए हैं जिसमें बेकिंग डिपार्टमेंट है, डेकोरेशन डिपार्टमेंट है, स्टोर है और मेंटेनेंस है, टोटल भी दिया हुआ है। और कुछ budgeted overhead cost already allocated है, जैसे three eight five three zero, one four one five zero, two eight double zero, two one four zero, ये ऑलरेडी एलोकेट हो चुकी है। अब आपने मशीन डेप्रिसिएशन को एलोकेट करना है, पावर को करना है, लाइटिंग एंड हीटिंग को करना है, ठीक है जी। मशीन डेप्रिसिएशन को आपने किस पे करना है? Net book value of machinery पे। पावर को किस पे करना है? किलोवाट आवर्स पे। और लाइटिंग एंड हीटिंग को किस पे करना है? फ्लोर स्पेस पे। तो मैं लाइटिंग हीटिंग आपको करके दिखा रहा हूँ जो कि 18,000 की कॉस्ट है, उसको मैं करके दिखा रहा हूँ आपके सामने कि आप कैसे इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। जी कॉस्टिंग चैप्टर है जी, बिल्कुल ऐसे ही है, और कॉस्टिंग चैप्टर बिल्कुल स्टार्ट है हमारा, राइट। ये नहीं है कि हमारा कोई बीच में है, बिल्कुल हमने बेसिक से स्टार्ट किया अभी। तो देखिए, देखिए जी, आपके पास जो इस वक्त कॉस्ट है आ, किसकी, लाइटिंग है, सॉरी लाइटिंग एंड हीटिंग की, वो आपको कितनी दी हुई है, ये देखिए आपके सामने, ये कॉस्ट दी हुई है आपको 18,000 की। इस कॉस्ट को आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है चारों डिपार्टमेंट्स में, बेकिंग में, डेकोरेशन में, स्टोर में और मेंटेनेंस में। तो आप कौन सा बेसिस यूज कर रहे हैं? That is floor space. आप कौन सी बेसिस यूज कर रहे हैं? फ्लोर स्पेस। तो क्या करेंगे, फ्लोर स्पेस जो आपको दी हुई है चारों की, इन सबको ऐड कर लें। जो चारों की फ्लोर स्पेस दी हुई है इन सबको ऐड कर लें। मैं कैसे करूंगा, 4100 प्लस 2300 प्लस 600 200, तो टोटल मेरे पास आ जाएगा 7200।
Sir seventy two hundred.
वो मैंने यहां पर लिख लिया। अब मैं क्या करूंगा, 18,000 को डिवाइड कर दूंगा 7200 से, तो मेरे पास फ्रैक्शन आ जाएगी, जिस फ्रैक्शन को मैं बारी बारी मल्टीप्लाई करता जाऊंगा हर डिपार्टमेंट के फ्लोर स्पेस से, तो मेरे पास हर डिपार्टमेंट के फ्लोर स्पेस की वैल्यू आ जाएगी। यानी ये जो बेसिकली फ्रैक्शन आ रही है, आ रही है 2.5, 2.5। अब मैं 2.5 को मल्टीप्लाई करूंगा किससे, 4100 से। मैं रिपीट करता हूं दोबारा, आपको लाइटिंग एंड हीटिंग की कॉस्ट दी हुई एटीन थाउज़ेंड आपने इस कॉस्ट को इन चारों डिपार्टमेंट्स में बांट देना है डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। कैसे करेंगे? फ्लोर स्पेस के हिसाब से। फ्लोर स्पेस हर डिपार्टमेंट की अलग अलग दी हुई है, उन सबको करेंगे आप ऐड। जब आप उन चारों को करेंगे ऐड तो टोटल आपका आ जाएगा seventy two hundred seventy two hundred जो आपके पास आया है, आप टोटल जो लाइटिंग एंड हीटिंग है उसको डिवाइड कर देंगे सेवेंटी टू हंड्रेड से तो आपके पास फ्रैक्शन आ जाएगी टू पॉइंट फाइव। इस टू पॉइंट फाइव को आप मल्टीप्लाई करते जाएँगे बारी बारी हर डिपार्टमेंट की फ्लोर स्पेस के साथ तो हर डिपार्टमेंट की लाइटिंग एंड हीटिंग की कॉस्ट आती जाएगी, जैसे 4100 मल्टीप्लाई 2.5
One zero two two five zero.
4100 को मल्टीप्लाई करेंगे 2.5 से तो आपके पास क्या आएगा? मैं सामने दिखा रहा हूँ आपको सॉल्व जो मैंने किया हुआ है लाइटिंग हीटिंग 10250 ये देखें सामने लिखा हुआ है आपके 10250 मैंने ये चार्ट बनाया था, जिसे कहते हैं फैक्ट्री ओवरहेड एनालिसिस शीट उसे मैंने लिखा production department service departments overheads baking department decoration store and maintenance and total सबसे पहले जो ऑलरेडी एलोकेटेड कॉस्ट थी, जो पहले से एलोकेट की की, की हुई थी उसने क्वेश्चन में वो मैंने लिख ली। फिर मैंने मेंटेनेंस मशीन को किया पावर को किया सबको लाइटिंग एंड हीटिंग को फ्लोर स्पेस के हिसाब से किया उसको मैं देख रहा हूँ। तो 10250 कैसे निकाला है मैंने? मैंने 2.5 को मल्टीप्लाई कर दिया है किसके साथ? 2.5 को मल्टीप्लाई कर दिया मैंने किसके साथ? जो कि lighting and heating Space है 4000 बेकिंग की 4100 तो मेरे पास आ जाएगा 10250 अब अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूँगा 2.5 को 2300 से तो मेरे पास डेकोरेशन डिपार्टमेंट की लाइटिंग एंड हीटिंग की कॉस्ट आ जाएगी, जो कि मेरे पास आती है 5750 और मैंने वो यहाँ पर लिखी हुई है आपके सामने।
Space allocated. Five seven five zero.
इसी तरह नेक्स्ट में मैं क्या करूँगा, मैं मल्टीप्लाई कर दूँगा 2.5 को किससे? 600 से तो मेरे पास स्टोर डिपार्टमेंट की कॉस्ट आ जाएगी, जो कि मेरे पास आ जाएगी कितनी? 1500 तो मैंने ये लिखी हुई है। और फिर 2.5 को मल्टीप्लाई कर दूँगा 200 से तो मेरे पास आ जाएगी मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की कॉस्ट, जो कि ये लिखी हुई है 500 and the total will again become 18,000 आप करके देख लें, करें कैलकुलेट 10250 plus 5750 plus 1500 plus 500, you will get 18,000 again. So the total cost will always be equal to 18,000. It has to be 18,000. तो वो हमेशा 18,000 के बराबर ही आएगी। ठीक है जी। हादी भाई आपको समझ आई बात की नहीं आई? क्योंकि आप तो मेरे लिए स्पेशल हो, इसलिए सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा हादी क्लास में है?
सर समझ तो मुझे आ रही है, इजी है, लेकिन बस आवाज़ बीच में टूटी जा रही है।
अभी ये जो आवाज़ की प्रॉब्लम है, ये पहले भी आपको आ रही थी। आपके इंटरनेट में इशू है, क्योंकि आपकी आवाज़ मुझे बिल्कुल ठीक आ रही है और मेरी आवाज़ सबको ठीक जा रही है।
जी सर।
तो आप इंटरनेट को जो है ना हंड्रेड परसेंट करेक्ट करें, अदरवाइज़ तो फिर हम साथ बैठ के पढ़ ही सकते हैं, वो तो आपके पास ऑप्शन है ही। ये भी
आदि फाइबर ऑप्टिक लगवा लो।
क्या फाइबर ऑप्टिक की तो लगा हुआ है उसी के पढ़ रहा हूँ मैं।
वरना अगर फाइबर ऑप्टिक नहीं लगवा सकते तो
यार मेरा मेरा फारक पीटीसीएल लगा हुआ है वो सही चल रहा है इस टाइम।
वरना स्मार्ट को अपने घर ले जाओ, ये माशाल्लाह फाइबर ऑप्टिक ही है खुद ही।
<laughs>
ये फाइबर ऑप्टिक ही है, ये जब वॉइस मैसेजेस करता है दिल दहला देने वाले, दिल करता है कि बंदा कलेजा फाड़ के इसके सामने रख दे, इतनी मोहब्बत।
Sir
Sir I am sorry sir, sir मैं आपके लिए सर जान भी सर हाजिर है सर, सर मैं कुछ भी करने को तैयार हूँ सर, लेकिन सर मेरा लेक्चर सर मुझे काइंडली भेज दीजिएगा। ओ भाई क्या हो गया है, भेज दूंगा, टेंशन वाली क्या बात है, मैं जिंदा हूँ तो सब कुछ ठीक है भाई। क्या
सर सॉरी सर आप ज्यादा दिल पे ले गए।
नहीं नहीं दिल पे नहीं ले गए, मैं मुझे तो आ, आपकी रंगबाजी लगती है, अच्छा लगता है मुझे।
नहीं सर वो मैं थका काफी ज्यादा हुआ था।
नहीं नहीं आपकी मोहब्बत है भाईजान, आपकी मोहब्बत, ऐसी बात नहीं, अच्छी बात है। अच्छा तो लाइटिंग हीटिंग को मैंने जो, जो है एलोकेट कर दिया, टोटल करेंगे तो वो अठारह हजार ही आएगा। अच्छा नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा कौन सा है जी?
सर मेरा तो बाईस हजार आ रहा है।
ओ भाई खुदा का नाम ले, ये ले वापस चल, ये ले वन zero one zero two five zero plus five seven five zero plus fifteen hundred plus five hundred, total eighteen thousand आपका आएगा।
नहीं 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 नहीं। ए- एक minute sir, two hundred into two point five hundred, ओ फाइव हंड्रेड प्लस
चलें जी बस कर दे, बराबर ही आ रहा है। आगे चलते हैं जी।
सर अठारह हजार आ गया।
वाह जी वाह, वाह जी वाह, इतने जोश में आने की जरूरत नहीं थी। अच्छा आगे नेक्स्ट देखते हैं जी, पावर की बात करते हैं। पावर को हम किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं? किलो वाट आवर्स पे। भाई पावर तो किलो वाट आवर्स के हिसाब से लगती है ना, तो किलो वाट आवर्स के हिसाब से आप यूज करेंगे।
जी।
एक बच्चे ने सवाल किया फरजान, कहता है कि सर ये जो एक्सपेंसेस दिए हुए तीनों, इसका बताया होगा कि बेसिस कौन कौन सी यूज करनी है? ओ भाई नहीं, the more questions you will solve, the, the more ideas you will get that which, which expense, which overhead is going to charge, we, which, uh, which, uh, basis will be used for which overheads. You will be able to know that with the passage of time. आपको ऐसा ऐसा पता चलना शुरू हो जाएगा कि किस ओवरहेड्स के लिए आपने कौन सी बेसिस यूज करनी है जो कि क्वेश्चन में पहले से दी होंगी। तो मशीन, अ, पावर के लिए किलोवाट आवर यूज करेंगे। तरीका वही है, मैं नहीं करके बता रहा, सिर्फ मैं दिखा रहा हूँ कि कैसे मैंने इसको डिस्ट्रीब्यूट किया है। ये सामने किलोवाट आवर्स की मैंने सारी डिपार्टमेंट को मैंने, अ, पावर को मैंने उस हिसाब से एलोकेट कर दी, टोटल वही आएगा 45,500। इसी तरह मशीन डेप्रिसिएशन को हमने किस पर एलोकेट किया है? मशीन डेप्रिसिएशन को आप किसके हिसाब से?
मशीनरी नेटबुक पे।
वैल्यू ऑफ़ मशीन पे, मशीन नेटबुक वैल्यू पे। उसकी आपने रेशियो बनाई है और उसकी रेशियो के हिसाब से आपने उसको एलोकेट कर दिया है। और अगर आप वो देखें सवाल के अंदर तो मैंने मशीन डेप्रिसिएशन को देखें 19,800, 6,000, 2400, 5400 टोटल करेंगे वही आएगा। 33600 ही बनेगा आपका टोटल सेम आएगा। तो ये मैंने एलोकेशन कर दी और मैंने टोटल प्रोडक्शन ओवरहेड जो है वो आपके सामने निकाल कर रख दिए हैं जो कि आपके सामने लिखे हुए हैं। अब इससे आगे क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ सवाल इससे आगे सॉल्व करना है मैंने और हम उस तरफ़ जा रहे हैं। तो सवाल को देखते हैं दोबारा नीचे आते हैं देखें। Complete the table to show the apportionment of overheads and the reapportionment of the service department overhead using suitable basis. कहता है पहले मशीन डेप्रिसिएशन को पावर को और लाइटिंग एंड हीटिंग को एलोकेट करें और उसके बाद जो सर्विस डिपार्टमेंट्स हैं स्टोर और मेंटेनेंस इनकी कॉस्ट को भी दोबारा एलोकेट करें, दोबारा रीअपोर्शन करें। तो वो मुझे अभी करके दिखाना है, वो मैंने आपको करके नहीं दिखाया। उसके लिए मैं सवाल करता हूँ। एक बच्चे ने सवाल किया पर हादी के सर ये जो आपने टोटल लिखा हुआ है उसने डेबिट पे सॉरी डेबिट कह रहा हूँ उसने लेफ़्ट पे लिखा हुआ आपने क्रेडिट पे लिखा हुआ है। भाई वो जहाँ मर्ज़ी लिखे कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप ठीक है? नॉर्मली क्रेडिट पर ही नो नो क्या कह रहा हूँ नॉर्मली राइट साइड पर ही होता है ठीक है? नॉर्मली राइट साइड पर ही होता है ठीक है ना? आप उसको लेफ़्ट पर भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने जो है वो ओवरहेड्स जो है वो टोटल ओवरहेड जो मैंने निकाले हैं वो मैं यहाँ पर जो है वो लिख रहा हूँ। मैं निकाल चुका हूँ जो कि किस किस डिपार्टमेंट के हैं। बेकिंग का है उसके बाद डेकोरेशन का है। उसके बाद आपका स्टोर है जी और स्टोर मेंटेनेंस है।
और उसके बाद मेंटेनेंस।
याद रखिएगा मैं सवाल वहाँ से आगे स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है? जहाँ से हमने सवाल वहाँ से आगे स्टार्ट कर रहा हूँ क्योंकि वो हम कल कर चुके थे।
Yes sir.
तो मैं उससे आगे क्वेश्चन को लेके जाऊँगा। उससे पीछे क्वेश्चन मैंने समझा दिया कि आपने किस तरीके से उसको सॉल्व करना है, ठीक है जी?
Okay sir.
तो यहाँ पे कॉलम हमारा नेक्स्ट जो है वो टोटल का है। Because I don't have the space मैं लिख देता हूँ यहाँ पे।
सर
जी।
सर आपने जो कल सॉल्व करवाया था क्वेश्चन वो उसका आपने भी लेक्चर भेज दिया ना रिकॉर्डेड?
जी मैंने भेजा है।
उसी का तो मैं पूछ रहा था।
ओ भाई तूने तो पूछते ही रहना है, तू छोड़ इस बात को, तेरी खैर है। टोटल ओवरहेड जरा मुझे लिखवाइएगा कितने कितने जिसने किया हुआ मुझे लिखवा दे भाई प्लीज, मैंने मुझे बार बार देखना पड़ेगा। Nine seven one eight zero please if anybody can help me.
सर मैं तो कल था नहीं।
तो है भाई, वही बता दे। चलो कोई बात नहीं। यहीं से
सर मैं स्क्रीनशॉट से देख के बताता हूँ आपको।
Three seven six double zero उसके बाद क्या है जी? एट थाउज़ेंड और double one nine four zero. Double one nine four zero total भी देख लेते हैं। One five four seven two zero. One five four seven two zero. अच्छा अब आपने क्या करना है जी? अब हम यहाँ पे करेंगे जी allocation of service department cost allocation of service department ठीक है जी? वो आपने करनी है और सबसे पहले वो किसकी आएगी? स्टोर की। सर, ये आप क्या कर रहे हैं? मैं अभी बता देता हूँ आपको। बेटा, सर्विस डिपार्टमेंट की अपनी कोई कॉस्ट नहीं होती। सर्विस डिपार्टमेंट के पास जो भी मौजूद है, वो दूसरे डिपार्टमेंट्स को ट्रांसफ़र कर देता है।
जी।
लिहाजा हम स्टोर डिपार्टमेंट को क्या करेंगे? उसकी जो कॉस्ट है उसको निल करेंगे। निल का मतलब क्या होता है? उसको ज़ीरो करेंगे। और स्टोर डिपार्टमेंट की कॉस्ट को हमने किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करना है? इश्यूज़ फ्रॉम स्टोर के हिसाब से। ये लिखा हुआ है इश्यूज़ फ्रॉम स्टोर के हिसाब से। 64 परसेंट बेकिंग को जाएगा 24 परसेंट डेकोरेशन को जाएगा 12 परसेंट मेंटेनेंस डिपार्टमेंट को जाएगा इश्यूज़ फ्रॉम स्टोर के हिसाब से। तो हम उसको एलोकेट करेंगे और एलोकेट हम कैसे करेंगे? स्टोर की यहाँ पे कॉस्ट को हम क्या करूँगा मैं? निल करूँगा। निल करने का मतलब क्या होता है कि मैं उसको ब्रैकेट डाल के नेगेटिव लिख दूँगा। Accounting में आपको पता है कि नेगेटिव ये होता है। और double one nine four zero का सिक्सटी फोर परसेंट मैं चार्ज करूँगा seven six four one point six baking में। Seven six four one point six baking में चला गया। और कितना है जी? देखते हैं दोबारा। इश्यूज़ फ्रॉम स्टोर के हिसाब से
सर ये seven point
twenty four seven decoration क्या है? Twenty four percent
double one nine four zero को मैं टेकअप करूँगा क्योंकि उसकी अपनी कॉस्ट कोई भी नहीं है। मैंने गलत लिख दिया यार। गंदे स्टोर था, कोई बच्चा बता नहीं रहा। मैंने उसको कर दिया है।
सर बताया था।
सर ये seven six four one point six कहाँ से आया?
कुछ नहीं आया।
गलत कर दिया सर ने।
कितना तो खुश हुआ है। कितना तो खुश हुआ है। इसमें डाल
सर मैंने कब क्या मैं खुश हूँ।
स्टोर को स्टोर को करना था आपने। स्टोर की कॉस्ट को करना था ना तो 64 परसेंट स्टोर का जाएगा किसमें? बेकिंग में, ओके?
बेकिंग में।
वो आता है five one two zero.
मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, जरा गौर से सुनिएगा। सर्विस डिपार्टमेंट्स ये दो स्टोर और मेंटेनेंस हैं, इनकी अपनी कोई कॉस्ट नहीं होती। ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं बाकी डिपार्टमेंट्स को। तो इनकी अपनी कोई कॉस्ट नहीं होती, ये एट the end अपनी कॉस्ट को ट्रांसफ़र कर देते हैं बाकी डिपार्टमेंट्स में। 24 परसेंट इसको चले जाएगा और एक सर्विस डिपार्टमेंट दूसरे सर्विस डिपार्टमेंट को भी कॉस्ट ट्रांसफ़र कर सकता है। सर वो कैसे? उसकी बात मैं आपको बताता हूँ। स्टोर ने कहा मेंटेनेंस को भाई, तुम मेरी जगह पे जाके काम कर रहा हो। मेंटेनेंस काम करके आया तो स्टोर मेंटेनेंस स्टोर ने मेंटेनेंस का काम भी कर दिया। तो स्टोर वो कॉस्ट मेंटेनेंस को ट्रांसफ़र कर देगा क्योंकि वो स्टोर की खर्चा नहीं है, वो मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की वजह से कॉस्ट उस पर पड़ी है। अब मेंटेनेंस की कॉस्ट को आपने निल करना है और मेंटेनेंस की टोटल कॉस्ट करेंगे आप।
सर एक मिनट रिपीट कीजिएगा।
रिपीट मैंने ये किया है कि एक सर्विस डिपार्टमेंट दूसरे सर्विस डिपार्टमेंट्स को भी सर्विसेज़ प्रोवाइड कर सकता है। जैसे कि यहाँ पर स्टोर जो है वो मेंटेनेंस को कॉस्ट ट्रांसफ़र कर रहा है क्योंकि स्टोर मेंटेनेंस को भी सर्विस प्रोवाइड कर रहा था, इसलिए। ठीक है जी? बारह हज़ार को हम कैसे एलोकेट करेंगे कॉस्ट को?
ओके।
वो उसने बताया बजटेड मेंटेनेंस आवर्स के हिसाब से। मेंटेनेंस कॉस्ट को किस पे करेंगे? बजटेड मेंटेनेंस आवर के हिसाब से, पच्चीस सौ और एटीन हंड्रेड इस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि कैसे हम करेंगे। आ, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे होती है बारह हज़ार नौ सौ पच्चीस सौ और एटीन हंड्रेड का टोटल करें पहले कितना बनता है जी?
Forty three hundred.
Forty three hundred सौ इंटू पच्चीस सौ divided by divided by forty three hundred ये आपका आ जाएगा सात हज़ार पाँच सौ इसको चली जाएगी और बारह हज़ार नौ सौ बाकी उसको जाएगी सारी बात है।
Forty three hundred.
ठीक है जी multiply by eighteen hundred divided by forty three hundred ना भी करें तो बाकी वही बनेगा जो उसको ट्रांसफ़र होना है ऑटोमेटिकली बनेगा ही वही।
सर ये क्या हो रहा है?
वो आपकी आ जाएगी फिफ्टी
सर आप टू फास्ट जा रहे हैं सर।
जी थोड़ा सा फास्ट मुझे जाना पड़ गया क्योंकि मेरे पास थोड़ी टाइम की कमी थी इसलिए। तो ये देखिए हम इसकी कॉस्ट को हमने निल कर दिया। अब दोनों की कॉस्ट जो है वो निल हो गई है। टोटल आपका बराबर आएगा। टोटल आपका इसकी कॉस्ट कितनी आ जाएगी आपकी? यहाँ पे क्या लिखेंगे आप?
Eight thousand.
No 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 eight thousand eight thousand minus eight thousand this is nil and also become zero because service department की अपनी कॉस्ट
नील अच्छा। फिर ये भी नील हो जाएगा।
सर्विस डिपार्टमेंट की अपनी कॉस्ट होती ही नहीं है। वो दूसरे डिपार्टमेंट्स को कॉस्ट ट्रांसफ़र कर देते हैं। और यहाँ पे जो आप टोटल करेंगे, वो ऑटोमेटिकली टोटल के बराबर आ जाएगा आपका आंसर इसलिए मैं सर्विस कॉस्ट को स्टोर्स को मैं डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूँ किसके हिसाब से?
हम्म।
इशू फ्रॉम स्टोर के हिसाब से और जो क्या कहते हैं मेंटेनेंस है, उसको मेंटेनेंस आवर्स के हिसाब से मैंने डिपार्टमेंट्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दी है उनकी कॉस्ट को, उस रेशो के साथ।
सर मुझे समझ नहीं ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड और फिफ्टी फोर हंड्रेड ये कैसे निकाला आपने बस?
सर मुझे भी ये समझ नहीं आया।
सेवेंटी फाइव हंड्रेड और fifty four hundred जी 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 जी।
Fifty four hundred.
मेंटेनेंस जो है आपका, इसकी अपनी इसकी टोटल कॉस्ट को आपने निल करना है। मेंटेनेंस के अंदर दो किस्म की कॉस्ट शामिल थी, एक double one nine four zero जो उसका टोटल आया था और एक नाइन सिक्सटी जो स्टोर ने डाली है मेंटेनेंस को। इसका टोटल करेंगे तो one two nine double zero आ गया। इसको आपने डिस्ट्रीब्यूट करना है मेंटेनेंस आवर्स के हिसाब से, और वो क्वेश्चन में दिए हुए हैं, क्योंकि मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की कॉस्ट को आप बजटेड मेंटेनेंस आवर्स के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। वो है पच्चीस सौ और अठारह सौ। टोटल कर लें फोर्टी थ्री हंड्रेड आ जाएगा, रेशियो बनेगी ट्वेंटी फाइव और forty three hundred multiplied by बारह हजार नौ सौ, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड आ जाएगा। फिर eighteen hundred divided by forty three hundred multiply by बारह हजार नौ सौ तो फिफ्टी फोर हंड्रेड आ जाएगा। टोटल करें इसका, इसका टोटल करें, ये आ गया, इन दोनों टोटल करें वही आएगा one five four seven two zero. इससे नेक्स्ट क्वेश्चन आप,
सर हमने हर क्वेश्चन में हमने हर क्वेश्चन में स्टोर और मेंटेनेंस को नील करना है।
जी जी सब कुछ ऐसे ही है बिल्कुल। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन आपने
नहीं सर्विसेज को करना है स्टोर एंड मेंटेनेंस को नहीं करना।
सर्विसेज डिपार्टमेंट की कॉस्ट को निल करना है आपने, स्टोर एंड मेंटेनेंस ही है वो, सही कह रहा है वो। इससे अगला क्वेश्चन आपने घर में करना है, इसकी पिक्चर आप ले लें और दूसरे से उसकी पिक्चर भी ले लें। इससे अगला क्वेश्चन आपने घर में करना है, उसके लिए वॉइस नोट मैं आपको भेज दूंगा, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसके लिए वॉइस नोट भेज दूंगा। इसकी पिक्चर भी ले लें और इसकी पिक्चर भी ले लें, क्योंकि ये मिला के सवाल है। एक्चुअली सवाल एक ही है, ये वाला पोर्शन और दूसरा पोर्शन कंबाइंड है, लेकिन मेरे पास क्योंकि ये पहले करा चुका था इसलिए मैंने अगला वाला पोर्शन करवाया सिर्फ।